वुमेंस को लेके मैंने बात की थी कि 2022 जो है वो वुमेंस के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आपने देखा भी 21 साल के बाद मिसेस वर्ल्ड के रूप में कौशल जी जो हमारी जम्मू की हैं, बेटी हैं, सरगम कौशल, वो ताज लेके वापस आई। देखिए इस साल जो है जो टॉरस जिसको हम वृषभ बोलते हैं, उसके बाद एक्वेरियस जिसको हम कुंभ राशि बोलते हैं और मेष राशि और तुला राशि, ये जो राशि है बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाला। 2023 का टोटल ही पहले सात आता है, तो सात नंबर तो पहले ही फोकस रहने वाला है। जैसे मेरा भी सात नंबर लकी होगा, I guess आपका भी होगा ही। जी, उसके अलावा एक नंबर, दो नंबर, सात नंबर, चार नंबर और ग्यारह नंबर जो है ये बहुत फोकस में रहने वाला है। चमकीला कलर जैसे हम बोलते हैं लाइट टोन्स के जो कलर होते हैं उनको आप यूज़ कर सकते हैं। लाइट टोन के कलर्स में और जो सफ़ेद चमकीला सा धागा आता है उसको आप अपनी किसी भी कलाई में बांध सकते हैं। 2023 में लहसुनिया जिसको हम कैट्स आई बोलते हैं, ये बहुत अच्छा रहेगा। जो भी लोग इसको धारण करना चाहते हैं एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर से परामर्श लेके आप उसको ज़रूर धारण कर सकते हैं। इस साल आप काले कुत्ते की सेवा कीजिए, सबसे बड़ा उपाय। और केतु को कहीं ना कहीं जैसे मैंने आपसे अभी कहा कि गुरु ग्रह की तरह ही माना जाता है। हो सकता है कि इस साल जो इंडस्ट्रीज जो बहुत अच्छी जाएंगी, एक तो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, इस पे वो फोकस कर सकते हैं। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है जिस पे फोकस किया जा सकता है। थर्ड वन इज़ आयुर्वेद, आयुर्वेद में फोकस किया जा सकता है। मनोचिकित्सा जो है, साइकेट्रिक फील्ड जो है बहुत ज़्यादा इस साल आपको देखने को मिलेगी। 2022 को हमने शुक्र के बारे में बताया था। 2023 जो है वो इस साल केतु के ऊपर फोकस करता है। 2023 को जब हम जमा करते हैं तो वो टोटल अंक बन के आता है सात। सात नंबर जो है वो केतु ग्रह को डिनोट करता है। केतु एक छाया ग्रह है।
सन 2022 समाप्त हो रहा है, अपनी कई यादों के साथ अभी हमसे अलविदा लेगा और सन 2023 जो है वो हमारे दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। लेकिन सन 2023 की गर्भ में आखिर क्या है, कैसा रहेगा सन 2023, किन चीज़ों में लाभ होगा, किन राशियों को लाभ होगा और किन तरीकों से लाभ होगा, हम क्या ऐसा करें कि सन 2023 हमारे लिए फ़ायदेमंद रहे। ये ऐसे सवाल हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं, हर किसी के जहन में होते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं नेहा Neha Shivgotra, जो कि इंटरनेशनल एस्ट्रोलॉजर हैं और न्यूमेरोलॉजिस्ट हैं। इनसे जानेंगे कि सन 2023 जो कि आने वाला है वो किस प्रकार से रहेगा। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Gaurav ji.
Ma'am, मैं बात करूंगा आपकी तो आपने 2018, 19, 20 आपने बहुत सी प्रेडिक्शंस की और आपकी बहुत सी प्रेडिक्शंस सही भी रही हैं। सबसे पहले मैं अपने व्यूवर्स को यही बताना चाह रहा हूं कि आपकी क्या प्रेडिक्शंस पहले रही जो कि सटीक रही, ताकि हम आगे अपने शो को लेकर चलें।
जी बिल्कुल, जैसे कि आप सबने देखा कि साल 2020-21 कोरोना की महामारी के दौरान गुजरा और उस टाइम मैंने पहले ही कहा था, अ, साल 2020 और साल 2021 में जो मैंने प्रेडिक्शन की थी, मैंने उस टाइम कहा था कि जो साल 2020 है वो राहु का साल है और जो ऐसी घटनाएँ जिनके बारे में हमने नहीं सुना हुआ है वो हो सकती हैं। तो कोरोना की महामारी जो है हमने देखी, हमने झेली, बहुत से लोग लॉकडाउन में फंसे, सबका काम बंद हुआ वहाँ पे। और अभी 2021 में हमने कहा था फ्लक्चुएटिंग ईयर रहेगा और दोनों तरफ आपको देखने को मिलेगा। 2022 के बारे में हमने कहा था कि 2022 जो है वो एक अच्छा साल है। 2022 में आपको glamour world, glamour industry, restaurant industry, hotel industry और साथ ही साथ में वीमेंस को लेके मैंने बात की थी कि 2022 जो है वो वीमेंस के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आपने देखा भी 21 साल के बाद मिसेस वर्ल्ड के रूप में कौशल जी जो हमारी जम्मू की हैं, बेटी हैं, सरगम कौशल, वो ताज लेके वापस आई हैं। हमारी महिला जो आगे बढ़ रही हैं वो आपने देखा और हॉकी टीम जो है वो भी एक महिलाओं की टीम है, वो भी आगे आई। साथ में दीपिका पादुकोण जी हैं जिन्होंने अभी she came as a global icon, जिन्होंने फीफा वर्ल्ड कप का जो कप है उसको अनवेल किया। और मुर्मू जी जो हमारी प्रेसिडेंट साहिबा हैं वो भी जो हैं एक महिला हैं और महिलाओं के लिए 2022 की मैंने प्रेडिक्शन की थी बहुत अच्छा रहेगा। ग्लैमर इंडस्ट्री के लिए, फूड इंडस्ट्री के लिए, जैसे आपने देखा कि जो महामारी 20 और 21 में हमने झेली और 2022 में वो पटरी पे धीरे धीरे दोबारा आ गई। जी।
तो मैम 2023 की बात करें तो 2023 कैसा रहने वाला है, क्या अहम बिंदु होंगे उसके और किन चीज़ों पर जो है वो 2023 ज़्यादा फोकस करने वाला है?
जी, 2022 को हमने शुक्र के बारे में बताया था। 2023 जो है वो इस साल केतु के ऊपर फोकस करता है। 2023 को जब हम जमा करते हैं तो वो टोटल अंक बन के आता है सात। सात नंबर जो है वो केतु ग्रह को डिनोट करता है। केतु एक छाया ग्रह है। छाया ग्रह जो होते हैं उनका जो मापदंड देखा जाता है वो हमेशा अनसर्टिनिटी के साथ ही होते हैं। लेकिन केतु जो है वो गुरु का चेला माना गया है और कहीं ना कहीं वो गुरु ग्रह की तरह एक्ट करता है। और मोस्टली ये देखा गया है कि एक झंडा जो है उसको वो डिनोट करता है, हमारी जड़ों को डिनोट करता है, हमारे एंसेस्टर्स जो हमारे पूर्वज हैं उनको वो डिनोट करता है। तो ये 2023 जो है वो हमारे लिए बहुत अच्छा है। हमें अपनी जड़ों के साथ जुड़ना चाहिए, आयुर्वेद के साथ जुड़ना चाहिए और 2023 हमारे लिए और खुशियाँ लेके आए, मैं तो ये प्रार्थना करती हूँ।
हर किसी को रोज़गार की बहुत फ़िक्र चिंता रहती है, तो अगर 2023 की बात करें तो युवाओं को और बेरोज़गार जो लोग हैं उन्हें किस इंडस्ट्री पे ज़्यादा नॉक करना चाहिए, फोकस करना चाहिए ताकि उन्हें बेहतर रोज़गार की जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो मिल सके?
जी, जैसे मैंने बात की केतु ग्रह की, तो सबसे पहली बात मैंने की कि ये जो साल जो है जैसे हमें अपनी जड़ों की तरफ लेके जा रहा है। हो सकता है कि इस साल जो इंडस्ट्रीज जो बहुत अच्छी जाएंगी, एक तो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, इस पे वो फोकस कर सकते हैं, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है जिस पे फोकस किया जा सकता है, थर्ड वन इज़ आयुर्वेद।
आयुर्वेद में फोकस किया जा सकता है। मनोचिकित्सा जो है, साइकेट्रिक फील्ड जो है, बहुत ज़्यादा इस साल आपको देखने को मिलेगी। और हाँ, बहुत से लोग जो है वो ऑकल्ट साइंस की तरफ जाते हुए भी दिखाई देंगे। उनका रुझान जो है वो अपनी पुरानी जड़ों की तरफ ज़रूर जाएगा। और अगर इस साल इन्हांस करना ही चाहते हैं तो आप योगा, प्राणायाम को अपना सकते हैं और साथ ही साथ फार्मास्यूटिकल को अपनाइए। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की तरफ रुझान बढ़ सकता है लोगों का। मराइन इंडस्ट्री की तरफ जो रुझान बढ़ सकता है। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट को एज अ फील्ड आप 2023 में अपना सकते हैं और अध्यात्म की तरफ लोगों की रुचि जो है वो बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और अच्छी बात है।
ये जो बातें आपने कही कि ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं यहाँ पर लोग फोकस कर सकते हैं, तो क्या इनके लिए हर कोई फोकस कर सकता है? इन जनरल ये बातें हैं या फिर कुछ राशियाँ हैं जिनके लिए ये ज़्यादा बेटर रहेगा, या फिर हर एक राशि का व्यक्ति जो है वो इनमें ट्राई कर सकता है?
जी, जैसे साल 2023 के अकॉर्डिंग हम चले तो देखिए राशियाँ तो 12 ही हैं और हर राशि जो है वो अपना जो दमखम है वो अपने हिसाब से दिखाती है, परफॉर्म करती है। देखिए इस साल जो है जो टॉरस जिसको हम वृषभ बोलते हैं, उसके बाद एक्वेरियस जिसको हम कुंभ राशि बोलते हैं और मेष राशि और तुला राशि, ये जो राशि है बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाली है। बाकी राशि जो है वो उनका जो असर है वो मिला जुला देखने को मिलेगा। हाँ, थोड़ी बहुत मेहनत मशक्क़त उसमें करने को ज़रूर मैं कहूँगी कि उसमें थोड़ी सी मेहनत ज़रूर कीजिए, बाकी राशियाँ बहुत अच्छा फल देंगी।
जो राशियाँ आपने बताई कि ये अच्छा करने वाली हैं, तो क्या जो राशियाँ नहीं करने वाली हैं उन्हें ऐसा क्या करने की ज़रूरत रहेगी? क्या कोई टोटका है या क्या कोई मंत्र है ताकि वो भी अच्छा परफॉर्म करें और जो चीज़ें आपने बताई उनमें उनको भी जो है वही बराबर की जो भागीदारी है वो मिले?
जी, देखिए कोई भी ग्रह जो होता है, कोई भी जो राशि है जो जुड़ी हुई है, जो अध्यात्म से कोई भी चीज़ जुड़ी है, जो कोई भी सुपर नेचुरल पावर होती है, ये कभी भी ये नहीं चाहती कि हमारा कोई बुरा हो। ये कभी ये नहीं चाहती कि हम किसी मुसीबत में आए या ऐसा कुछ हो। तो होता क्या है कि जैसे हम अगर कहीं जैसे सपोज़ हम अभी एक ठंडे प्रदेश में जाना चाह रहे हैं, तो अगर हमें पता होगा कि वहाँ पे हम ठंडे कपड़े लेके चले जाएँ तो हम वहाँ की ठंड से बच सकते हैं। तो ऐसे ही ग्रह होते हैं, ऐसे ही राशियाँ होती हैं और ऐसे ही सुपरनेचुरल पावर्स भी होती हैं। अगर हम उनके अकॉर्डिंगली थोड़ा-सा अपने आप को अनुकूल कर लेते हैं तो हम उन चीज़ों से जो हमारे आगे घटनाएँ होने वाली होती हैं उनसे हम बच जाते हैं। हाँ, छोटे-छोटे उपाय जो हैं हमें करने चाहिए और इन उपायों से जुड़कर हम अपने आप को अपने जड़ों से महसूस जुड़ा हुआ करते हैं।
लोगों में ये बहुत धारणा है कि नंबर सिस्टम होता है, उसके अलावा कलर्स पैटर्न होते हैं, तो क्या वाकई में ये इम्पैक्ट करते हैं किसी की लाइफ को? और अगर करते हैं तो 2023 में कौन सा नंबर और कौन सा रंग जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है?
जी देखिए, 2023 का टोटल ही पहले सात आता है, तो सात नंबर तो पहले ही फोकस रहने वाला है। जैसे मेरा भी सात नंबर लकी होगा, I guess आपका भी होगा ही। जी, उसके अलावा एक नंबर, दो नंबर, सात नंबर, चार नंबर और ग्यारह नंबर जो है ये बहुत फोकस में रहने वाला है। अगर आप लकी नंबर चूज़ करना चाहते हैं, एक, चार, दो और सात को चूज़ कर सकते हैं।
जी, और कलर की बात मैं अगर करूँ तो इस साल जो है चमकीला कलर, जैसे हम बोलते हैं लाइट टोन्स के जो कलर होते हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हैं। लाइट टोन के कलर्स में और जो सफ़ेद चमकीला सा धागा आता है, उसको आप अपनी किसी भी कलाई में बांध सकते हैं। मोस्टली जो लोग जिस हाथ से लिखते हैं उस हाथ में उसको आप इन जनरल आप बांध सकते हैं। जी।
मैम, इसके अलावा अगर जनरल रेमेडीज़ की बात करें जो कि हर किसी पर लागू होती हैं, तो वो कौन सी रेमेडीज़ हैं जो कि एक आम व्यक्ति भी अगर करे तो उसे लाभ मिलेगा?
जी, सबसे पहले इस साल जनरल रेमेडी में काले कुत्ते को रोटी खिलाना, ये सबसे बड़ा उपाय है। इस साल आप काले कुत्ते की सेवा कीजिए, सबसे बड़ा उपाय। और केतु को कहीं ना कहीं, जैसे मैंने आपसे अभी कहा कि गुरु ग्रह की तरह ही माना जाता है, वो एक टाइम के बाद गुरु ग्रह की तरह एक्ट करना स्टार्ट कर देता है। तो पीले रंग के जो फूल हैं वो गुरुवार के दिन वो चढ़ाएं और पीले रंग की जो मिठाई है वो पहले ही दिन डिस्ट्रीब्यूट ज़रूर कीजिए। जी।
मैम, इसके अलावा अगर हम बात करें 2023 में लोगों के स्वास्थ्य की, क्योंकि हम 2019 से ही स्वास्थ्य को लेकर काफ़ी परेशानी में रहे हैं, तो 2023 लोगों के स्वास्थ्य के लिए कैसा साल रहेगा?
2023 जो है देखिए स्वास्थ्य के रूप में अगर मैं कहूँ, अहम, वहम और भ्रम, इन चीज़ों से निकलना हमें 2023 में इस तरफ हमें फोकस करना है। क्योंकि मैंने आपसे जैसे शुरू में ही कहा कि 2023 जो है वो केतु प्रधान रहेगा और केतु जो है वो हमारी जड़ों को डिनोट करता है। जड़ें मतलब हमारी अ, हमें जड़ों की तरफ, आयुर्वेद की तरफ भी लेती हैं। अगर हम योगा प्राणायाम को जगह दें, एज़ कंपेयर टू हम ये सोचें कि उसने मेरे साथ ऐसे किया, उसने मेरे साथ ये किया, हम अहम वहम में फंसे रहें और हमारा पास्ट जिसको हम भूतकाल बोलते हैं उसमें ही पड़े रहें, तो हम जो है एक तरीके से साइकिक फील करते हैं। तो इस साल सबसे बड़ी बात है जड़ों से जुड़िए, लेकिन वहम, अहम और भ्रम से दूर रहिए। सबसे बड़ा मूल मंत्र तो मैं यही कहूँगी इस साल का है। और योगा और प्राणायाम को ज़रूर अपनाएं। जी।
अगर छात्रों की बात करें या बाकी जो स्टूडेंट हैं उनकी बात करें, तो क्या उनको भी 2023 जो है वो कुछ खास देने वाला है या फिर सामान्य जैसे 2022 से उससे पहले रहा, 2019 रहा जब स्टडीज़ बहुत ज़्यादा सफ़र हुई हैं, तो क्या वही सब रहने वाला है या कुछ बेहतर होने वाला है?
जी बिल्कुल, क्यों नहीं। हर साल जैसे हम उम्मीद करते हैं खुशियों भरा आएगा, इस साल भी बहुत अच्छा आएगा। हाँ, मेहनत तो जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ राशियाँ जो है वो मिला-जुला इफ़ेक्ट देने वाली हैं। और हाँ, इस साल जो है हो सके तो अपने आप को ऑकल्ट साइंसेस की तरफ ज़रूर लेके जाएं। स्पिरिचुअल आप देखेंगे लोगों को होते हुए, छात्रों के लिए भी बहुत अच्छा साल है। और जिन राशियों की मैंने बात की है, अगर वो उन राशि से भी हैं तो और भी अच्छा है, नहीं तो जो मैंने उपाय बताए हैं वो तो करने ही है।
मैम, इसके अलावा पर्टिकुलरली मैं एक बार फिर से ये बात जानना चाह रहा हूँ कि वो कौन-कौन सी फील्ड है, वो कौन-कौन सा सेक्टर है जिसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगी, ताकि युवा जो है वो अपनी एक सीधी धारणा बना लें कि उन्होंने उस फील्ड में ज़्यादा अटेम्प्ट करना है ताकि उन्हें उससे जो लाभ है वो मिल सके।
जी, जैसे मैंने बात की कि आप जैसे मीडिया इंडस्ट्री से हैं, सबसे बड़ी बात है मीडिया, जर्नलिज्म, राइटिंग, जिसको हम फाइन आर्ट्स बोलते हैं, इसकी तरफ जो है लोगों का रुझान बढ़े तो और अच्छी बात है। केमिकल इंडस्ट्री की तरफ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की तरफ और हाँ, अध्यात्म की तरफ भी आप देखेंगे कि रुचि लोगों की बढ़ रही है।
तो इसके इसके अलावा सियासत में भी कुछ होने वाला है या नहीं?
<laughs> जी, सियासत में क्या कहें, I am not a politician first of all, politician तो हूँ नहीं, लेकिन यही कहूँगी कि जो जम्मू कश्मीर है हमारे, जिसको भारत का ताज माना जाता है, उसके ऊपर कोई भी दाग ना हो कभी भी, और जम्मू कश्मीर हमेशा फले फूले और आगे बढ़ता रहे।
इन जनरल में एक बात आपसे जानना चाह रहा हूँ कि बहुत से लोग जो हैं वो एस्ट्रोलॉजी और न्यूमेरोलॉजी में जो है वो उतना बिलीव नहीं करते हैं। क्या वाकई में ये एस्ट्रोलॉजी और न्यूमेरोलॉजी इतनी इफेक्टिव होती है कि ये किसी आम व्यक्ति के जीवन को बदलने की क्षमता रखती है?
जी बिल्कुल, क्यों नहीं। जैसे मैंने आपको कहा कि कोई भी सुपरनैचुरल पावर है, कोई भी भगवान है, कोई भी ग्रह है, वो कभी भी किसी का बुरा नहीं करता है। अगर हम समझ लें कि वो क्या चाह रहा है हमसे, ठीक है, उसके उसके तरीके से हम ढल जाएं तो हमें उसका नुकसान नहीं होगा, हम प्लस प्लस में रहेंगे, हम नेगेटिव नेगेटिव में नहीं हो जाएंगे। जैसे ठंडे प्रदेश में जाना चाह रहे हैं, आप ठंडे कपड़े जो हैं अगर वहाँ पे लेके चले गए तो ठंडी लगेगी, गर्म कपड़े लेके जाएंगे तो आप अनुकूल हो गए वहाँ के। तो वैसे ही एस्ट्रोलॉजी है, ये एक कर्म प्रधान आप कह सकते हैं। हाँ, मैं मानती हूँ कि लोग वहम में बहुत ज़्यादा पड़ जाते हैं, वो नहीं पड़ना चाहिए। आप एस्ट्रोलॉजर को एज अ जादूगर ना देखिए, उसको आप एज अ सलाहकार के रूप में देखिए कि वो आपको सलाह दे रहा है और उसकी सलाह को आप ऐड कीजिए अपने जीवन में, प्लस उसके साथ साथ आप अपने कर्म पर भी फोकस कीजिए।
स्टोन्स को लेकर लोगों का बहुत सारा बिलीव रहता है, तो क्या 2023 में कुछ स्टोन्स ऐसे हैं जो कि अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं, और क्या वाकई में स्टोन्स रिजल्ट देते भी हैं या नहीं?
बिल्कुल, स्टोन देते हैं। जैसे आपने प्रिज्म इफेक्ट के बारे में सुना होगा, टेन परसेंट जो है वो स्टोन का इफेक्ट हमेशा आता है। आप कोई भी चीज़ को ऐड ऑन कर रहे हैं ना लाइफ में, तो उसकी क्या होती है, जैसे कोई भी स्टोन हम पहन रहे हैं उसकी प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, उसके बाद उसको पहना जाता है, धारण किया जाता है। 2023 में लहसुनिया, जिसको हम कैट्स आई बोलते हैं, ये बहुत अच्छा रहेगा। जो भी लोग इसको धारण करना चाहते हैं, एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर से परामर्श लेके आप उसको ज़रूर धारण कर सकते हैं।
मैम, आपका मैसेज क्या रहेगा सन 2023 में सभी के लिए?
जी, 2023 में मेरा मैसेज ये रहेगा कि अपने आप को ईगो से, क्लैशेस से बाहर निकालिए, अहम वहम और भ्रम से बाहर निकालिए कि उसने मेरे लिए ये कर दिया, उसने मेरे लिए वो कर दिया, ऐसा कह दिया, उस चीज़ से अपने आप को बाहर निकालिए। हम्बलनेस जो है उसके तरफ चलने की कोशिश कीजिए। मैं आपसे एक दो लाइनें कहूँगी। जब माता सीता के पास हनुमान जी गए तो माता सीता ने उनसे कहा, हनुमान जी आप कौन हैं? तो उन्होंने कहा, रामदूत मैं मात जानकी। उन्होंने सिर्फ दो शब्दों में एक बात ख़त्म कर दी कि माँ मैं राम का दूत हूँ, इससे बड़ी मेरी कोई पहचान नहीं है। तो हम अगर हम कहीं कोई किसी की जान पहचान रखते भी हैं तो हम होता है देखिए मुझे तो वो जानता है, देखिए मैं तो उनको जानती हूँ, मेरे उनसे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, लिंक्स हैं। तो हम इन चीज़ों से बाहर निकल के हम्बलनेस को अपनाएं। जैसे भगवान राम है, माँ सीता है और भगवान हनुमान जी ने जो इतनी बड़ी सीख दी हम्बलनेस की कि रामदूत मैं मात जानकी, लो प्रोफाइल रहिए।
लो प्रोफाइल रहना मतलब।
जी।
मैम इसके अलावा आपने बहुत ही अच्छी अच्छी बातें की हैं। I am sure कि हमारे जो व्यूवर्स हैं वो आपसे ज़रूर जुड़ना चाहेंगे। तो अगर आपसे जुड़ना हो, since you are international astrologer, तो आपसे जुड़ने के लिए क्या वे आउट है, कैसे आपसे कांटेक्ट किया जा सकता है?
जी, मेरी वेबसाइट है W W W dot Astroneha dot com, उसके थ्रू आप मुझे संपर्क कर सकते हैं।
जी।
बाकी मेरी ईमेल आईडी है, आप उससे जुड़ के मुझे मैसेज वगैरह करके और व्हाट्सएप पे जुड़ सकते हैं। Any time you can visit me.
शुक्रिया। तो 2023 जो है वो आप सबके लिए मंगलमय रहने वाला है। आ, कुछ एक चीज़ें हैं जो कि नेहा जी ने बताई हैं, कलर पैटर्न, नंबर सिस्टम, उसके अलावा किन राशियों के लिए 2023 विशेष रहने वाला है, कौन सा ग्रह जो है वो पूरे वर्ष में जो है वो हावी रहेगा और किस प्रकार का प्रभाव आपकी ज़िंदगी पर डालेगा। और अगर आप भी चाहते हैं कि आप इनकी एडवाइस लें, इनकी एक्सपर्ट एडवाइस लें, अपने जीवन में कुछ बदलाव करें, कुछ सुधार लाना चाहते हैं, तो जो वेबसाइट इन्होंने बताई है आप उस पर जाएं, लॉगिन करें, इनसे कांटेक्ट करें, व्हाट्सएप पर इनसे बात करें और जो भी आप अपनी ज़िंदगी में बदलाव लाना चाहते हैं वो ज़रूर लाएं। बाकी हम भी आप सबके लिए आज सन 2023 की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको देते हैं और कामना करेंगे कि सन 2023 आप सबके लिए बहुत मंगलमय हो। नमस्कार।